हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें STV HaryanaNews.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Halla Bol कार्यक्रम और मैं हूं आपके साथ शुभेंदु सिंह। और आज Halla Bol कार्यक्रम के जरिए हल्ला बोलेंगे बढ़ती महंगाई को लेकर। और आज जिस तेजी के साथ प्याज ने लोगों को रुलाया है, उसके बाद एक प्रभाव आलू के दामों में भी देखने को मिल रहा है और इसका प्रभाव कितना पड़ रहा है, जरा बात आज इसी पर। दरअसल महंगाई की मार एक बार फिर से आम लोगों के ऊपर पड़ती हुई नजर आ रही है और लोगों की जेब पर सीधे सीधे डाका डाला जा रहा है और इसका प्रभाव लोगों को नजर भी आ रहा है। मंडियों के भीतर जब गृहिणियां पहुंच रही हैं, महिलाएं जब पहुंच रही हैं, तो कहीं ना कहीं एक पहला सवाल यही होता है कि आखिर इतनी महंगाई क्यों। कई ऐसे सवाल हैं, कई ऐसे चीजें हाल फिलहाल के भीतर हुई हैं जिनको लेकर के मंडियों के भीतर जो Sabjiyaan हैं उनके दाम महंगे हुए हैं और इन्हीं को लेकर के ये कहा जा रहा है कि महंगाई की मार आम जनता पर पड़ रही है और जनता त्रस्त है, जनता बेहाल है। प्याज के बाद अब आलू ने लोगों को रुलाया है। 2018 के मुकाबले 50% Sabjiyaan महंगी हुई हैं। दिसंबर तक राहत ना नहीं मिलने के आसार यहां नजर आ रहे हैं। और ये सब क्यों हो रहा है, उसके पीछे एक बड़ा कारण यह भी माना जा रहा है कि मौसम का जो बिगड़ता हुआ मिजाज है उसकी वजह से Sabjiyaan महंगी हो रही हैं और दो दिन में आलू के दाम दोगुने हो चुके हैं। यानी कि दो दिनों के भीतर भीतर की यदि हम तस्वीर को समझें तो दाम दोगुने तक पहुंच चुके हैं। लेकिन ऐसे में कई सवाल हैं और इन सवालों के साथ जरा आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम को लेकर के। सवाल ये कि आखिर महंगाई से आम जनता को राहत कब मिलेगी, निजात कब मिलेगी और कब आखिर सरकार के द्वारा इस पर कदम उठाए जाएंगे। क्या महंगाई से राहत दिलाई जाएगी और आखिर कब तक महंगाई की मार आम जनता यूं ही झेलती रहेगी और आखिर कब आम आदमी के अच्छे दिन आएंगे। ये जुमलेबाजी होती है, ये बयानबाजी होती है, चाहे कोई भी राजनीतिक दल हो, लेकिन इससे इतर आम जनता के लिए राहत भरे दिन कब आएंगे, ये बड़ा सवाल है, क्योंकि सबसे ज्यादा त्रस्त आम जनता महंगाई की वजह से होती है।
लेकिन दूसरी तरफ सरकार महंगाई रोकने में क्या नाकाम साबित हो रही है और ये आखिर क्यों हो रहा है? क्या सरकार इस दिशा में कदम नहीं उठा रही है ताकि महंगाई कुछ हद तक कम हो सके? यदि आपको कुछ लगता है इस विषय पर, यदि आप कुछ कहना चाहते हैं, अपने विचार इस मंच के जरिए साझा करना चाहते हैं, तो जल्दी से जल्दी इस कार्यक्रम के जरिए अपनी बातों को आप साझा कर सकते हैं। टीवी स्क्रीन पर लगातार नंबर फ्लैश हो रहे हैं जिनके जरिए आप इस मंच के साथ अपनी बातों को बता सकेंगे। लेकिन कई सवाल हैं। सवाल यह भी है कि महंगाई पर आखिर लगाम क्यों नहीं लग पा रही है? ऐसे कई बड़े विषय हैं, ऐसे कई सवाल हैं जिनका जवाब लिया जा रहा है, सरकार से पूछा जा रहा है, लेकिन सरकार की तरफ से जो जवाब दिए भी जा रहे हैं वो शायद उतने संतोषजनक नहीं हैं, क्योंकि उनका ये मानना है कि आने वाले कुछ समय के अंदर, क्योंकि एक सा समय नहीं रहता है, महंगाई भी ऊपर आती है, महंगाई नीचे भी जाती है, बहुत सारी कोशिशें होती हैं सरकार के द्वारा, लेकिन उसमें कभी भी एक जैसा समय नहीं रहता है। लेकिन क्या सरकार के इस बयान के साथ हम ये मान लें कि अब जो चीजें बिगड़ी हुई हैं उनको उसी हालात पर छोड़ दें? क्या महंगाई जिस तेजी के साथ बढ़ रही है तो क्या सरकार से सवाल पूछना छोड़ दें? ये ऐसे कई चीजें हैं, लेकिन आप भी इस मंच के साथ जुड़ करके अपनी बातों को आप बता सकते हैं। Halla Bol कार्यक्रम के जरिए आप साझा कर सकते हैं कि आप वाकई में क्या समझ रहे हैं। महंगाई की मार जो आम जनता पर तेजी के साथ पड़ रही है उसको लेकर के कई बार ऐसी तस्वीर देखने को मिलती है कि आम जनता ही खुद सामने आकर के ये सवाल पूछती है। लेकिन जरा आगे बढ़ते हैं, हमारे साथ कॉलर भी कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। हिसार से निधि इस वक्त हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ चुकी हैं। निधि, बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में। बताइए क्या कहना चाहेंगे आज के विषय पर आप?
सर देखिए, जिस तरह से महंगाई लगातार बढ़ रही है उससे सवाल तो सीधा सरकार पर ही जाता है, क्योंकि मोदी सरकार ने कहा था कि अच्छे दिन आएंगे, तो कहाँ है अच्छे दिन? पहले प्याज महंगा हुआ, उसके बाद अब आलू की कीमतें बढ़ रही हैं, उसके बाद सब्जियों के दाम भी बढ़ेंगे, तो यानी कि लगातार अगर देखा जाए तो धीरे धीरे महंगाई बढ़ ही है, घटने का कोई नाम ही नहीं है, तो फिर अच्छे दिन कैसे आएंगे? आम जनता के ऊपर जो है आर्थिक मंदी का जो संकट मंडरा रहा है, इसके लिए हम किसको जिम्मेदार ठहराएंगे? क्योंकि सरकार वादे तो बहुत करती है लेकिन उनको कभी पूरा नहीं करती। बोला था कि महंगाई कम होगी, लोगों के अच्छे दिन आएंगे, सभी सुविधाएं दी जाएंगी, व्यवस्था दी जाएंगी सर, लेकिन देखे तो आम जन तो रोने के लिए मजबूर हो गया है।
हम्म।
प्याज 130 से ऊपर हो गया है, आलू 50 तक पहुंच गया है, अब धीरे धीरे 70-80 के पार भी जा सकता है। सर हम कैसे अपनी जिंदगी करें, ये सरकार से हमारा सवाल है आपके चैनल के माध्यम से।
हम्म। हम्म। बहुत शुक्रिया निधि, आप हमारे इस मंच के साथ जुड़ी और आपने अपनी बातों को साझा किया है। और लगातार आप सभी की तरफ से हमें अब प्रतिक्रियाएं मिलनी शुरू हो गई हैं। फोन लाइन खुल चुकी हैं जिनके जरिए आप सीधे इस मंच के साथ जुड़ करके अपनी बातों को बता सकते हैं। और आज इस विषय को लेकर के, इस मुद्दे को लेकर के, क्योंकि जहां एक तरफ देश भर के अंदर अलग अलग तरीके से आवाजें उठाई जा रही हैं, कई सवाल पूछे जा रहे हैं, अलग अलग विषय इस वक्त देश के अंदर चल रहे हैं, लेकिन कहा यह भी जा रहा है कि मुद्दों से भटकाने की कोशिश है। लेकिन आपका ये चैनल आपके माध्यम से और इस मंच के जरिए आप तक उन विषयों को लेकर आ रहा है जिनमें कहा जा रहा है कि मुद्दों से अलग आज जिन विषयों को लेकर के चर्चा होनी चाहिए। हम ये भी समझते हैं कि आज जब महंगाई की मार पूरे देश के अंदर पड़ रही है तो क्यों नहीं सबसे पहले इस पर चर्चा की जानी चाहिए, क्यों नहीं सबसे पहले इसको लेकर के बात करनी चाहिए।
एमडी शर्मा हमारे साथ अगले कॉलर कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है सर आपका कार्यक्रम में। बताइए क्या कहना चाहेंगे आज के विषय पर आप?
नमस्ते सर।
नमस्कार जी।
सर देखो, आज ये एनआरसी के लिए इस देश को जलवा दिया, इसमें क्या जरूरत थी आज एनआरसी को लाने के लिए?
जी।
ये सिर्फ अपनी नाकामी को छुपाने के लिए देश के साथ धोखा किया था। पंद्रह पंद्रह लाख आएंगे, अच्छे दिन आएंगे, यही अच्छे दिन है क्या? ये इस देश को जलाने में प्रधानमंत्री अमित शाह, स्मृति ईरानी और हमारे कानून मंत्री जी के बड़बोले बोल से आज देश के हालात बिगड़ चुके हैं। ये मुसलमानों नहीं, हिंदुओं के साथ भी है। 2002 से पहले के जन्मे बच्चों के आज कमेटी में मतलब नाम लिखाओ, उनकी माँ का लाओ, बाप का लाओ, नानी का लाओ, क्या चला रखा है ये?
एमपी शर्मा जी, मैं माफी के साथ आपको रोकना चाह रहा हूं। एमपी शर्मा जी, आज विषय महंगाई को लेकर है और ये बार बार कहा जा रहा है कि हमारा जो देश है वो भ्रमित हो रहा है, तो हम जो है असल विषय को लेकर के बात कर रहे हैं, बात महंगाई को लेकर है। यदि आप इस पर कुछ कहना चाहते हैं तो बताइए। एमपी शर्मा जी बताइए। लगता है शायद फोन डिस्कनेक्ट हो चुका है, लेकिन हमारे इस मंच के जरिए हम आपको ये मौका दे रहे हैं, आपके सामने ये प्लेटफॉर्म है, खुला मंच है जहां पर आप अपनी बातों को साझा कर सकते हैं। और महंगाई को लेकर के जब प्रदेश और देश के अंदर लोग परेशान हैं, त्रस्त हैं, तो क्यों नहीं इन्हीं विषयों को लेकर बात होनी चाहिए। यशवंत हमारे साथ अगले कॉलर कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है यशवंत आपका कार्यक्रम में। बताइए क्या कहना चाहेंगे आज के विषय पर आप?
मैं तो ये कहना चाह रहा हूँ जी, ये गरीब लोग कब तक मध्यम वर्ग पिस रहा?
जी,
मध्यम वर्ग ऊंची क्वालिटी से तो बात करेगा, नीचे से बात नहीं करेगा तो मध्यम वर्ग खत्म होगा बीच में।
हम्म
छोटा छोटा रहेगा, बड़ा बड़ा रहेगा, मध्यम वर्ग कहाँ जाएगा बीच का?
हम्म
और आप देखो सोने को क्या भाव कर रखे हो, अभी तक सुना कभी इतना चार हजार? गरीब आदमी कहाँ से शादी कर लेंगे अभी अपनी महंगाई में आके? बात कबाड़ों के रेट बढ़ रहे हैं, जीएसटी इनका लग के कितना जोर से दे रहे हैं। गरीब आदमी को शादी देखिए कभी कैसे होती है।
हम्म
अब सब्जी भी खाने के नहीं है, अब इससे भी महंगाई करके सब्जी का आपने देखा क्या हाल चल रहा है, क्या सब्जी भी नहीं खा सके इस देश में, क्या होगा?
हम्म
मैं तो यही कह रहा हूँ जी, आप मीडिया के माध्यम से इन बातों को ना जायज करो, इनको क्यों दबाव में रखते हो?
जी बिल्कुल, और यही कोशिश हमारी भी है यशवंत। बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े। और जिस तरीके से आज विषय मुद्दों पर आधारित होना चाहिए, हमारे देश के अंदर उन विषयों को ज़्यादा प्रमुखता के साथ दिखाया जाना चाहिए जिसमें आज हमारे देश के अंदर चीजें बिगड़ती हुई नजर आ रही हैं। एक बार फिर से हमारे साथ एमपी शर्मा कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं कॉलर। बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपका एमपी शर्मा जी कार्यक्रम में। क्या कहना चाहेंगे आज के विषय पर? महंगाई को लेकर आज बात की जा रही है, बढ़ती महंगाई, और ये बार बार कहा जा रहा है कि देश भ्रमित हो रहा है, लेकिन हम मुद्दों के आधार पर ही आज इस विषय को लेकर के आपके सामने हैं और इस विषय पर आप क्या कहना चाहते हैं?
ये देखो कि आज एक गृहिणी महिला के रसोई पे कितने मतलब डाका डाल रखे है।
हम्म
प्याज, सब्जी, दाल, मसाले, कोई भी चीज ऐसी हो जो सस्ती हो। दो हजार पहले जब 2014 के अंदर चार सौ रुपए गैस मिलती थी, वो आज साढ़े पाँच सौ, छह सौ, सात सौ ले जाते हैं, किसी के आ रहे हैं, किसी के नहीं आ रहे हैं। अनाज का, अनाज फिर भी आज के दिन में सस्ता है। और सब्जियों के, सब्जी कोई भी ले लो, फ्रूट ले लो, कोई भी ले, हर चीज में महंगाई में मतलब हो रहा है। आदमी एक तीस पैंतीस हजार कमाने वाले कहाँ से घर को चलाएंगे?
हम्म।
तो ये महंगाई पे क्यों नहीं चर्चा करते, देश के विकास पे क्यों नहीं चर्चा करते, जिससे कि आम आदमी को सुविधा मिले।
जी। चलिए, बहुत शुक्रिया एमपी शर्मा जी, आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े और आपने अपनी बातों को साझा किया है। लगातार आप सभी की तरफ से हमें प्रतिक्रियाएं मिल रही हैं, लेकिन सवाल कई हैं। सवाल ये भी है कि आखिर इस बढ़ती महंगाई से आम लोगों को राहत कब मिलेगी, आखिर आम लोगों के अच्छे दिन कब आएंगे और सरकार क्या इस दिशा में सोच रही है, विचार किया जा रहा है क्या सरकार के द्वारा, और कैसे इस महंगाई को कम किया जाएगा। रागिनी हमारे साथ अगली कॉलर कार्यक्रम में जुड़ चुकी हैं। बहुत स्वागत है रागिनी आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहेंगे आप? लगता है शायद संपर्क टूट गया है, लेकिन आप सभी की तरफ से लगातार हमें जो प्रतिक्रियाएं मिल रही हैं महंगाई को लेकर के, आज जब इस विषय को लेकर के जब बात करनी चाहिए, जब ये बार बार कहा जा रहा है कि हमारे देश के अंदर मुद्दों से अलग हट करके राजनीति हो रही है, तो बात मुद्दों की भी होनी चाहिए। मुद्दा ये कि क्या महंगाई तेजी के साथ नहीं बढ़ रही है देश के अंदर, और यदि बढ़ रही है तो क्यों नहीं, इसको रोकने के लिए, महंगाई पर लगाम लगाने के लिए सरकार की तरफ से कोई सार्थक कदम उठाए जा रहे हैं। राजेश सहरावत हमारे साथ कॉलर पलवल से जुड़ चुके हैं कार्यक्रम में। बहुत स्वागत है राजेश आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहेंगे आप?
जी सर, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आजकल जो सेंट्रल गवर्नमेंट है हमारे देश के अंदर और जो हरियाणा स्टेट में भी जो गवर्नमेंट है, इनका जो कार्य है वो थोड़ा पब्लिक के कम समझ में आ रहा है, क्योंकि क्या चल रहा है एक्चुअली अब देश के अंदर कि कहाँ लड़ना चाहिए बेरोजगारी से, बहुत ज्यादा महंगाई हो रही है, इससे लड़ना चाहिए देश को, या फिर नए मुद्दे जैसे सीएए बिल पास कर दिया।
हम्म।
तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट से ही मैं एक आपके थ्रू, मीडिया के थ्रू एक जवाब मांगना चाहता हूँ देश के गृह मंत्री अमित शाह जी और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से। मान के चलिए सीएए जो बिल पास किया गया है, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से करीबन दो और ढाई करोड़ की तकरीबन संख्या में वहां से लोग यहाँ पर आने वाले हैं, तो उन्हें सरकार जो है वो रहने के लिए आवासीय योजना भी देगी, जमीन भी देगी, जॉब भी देगी।
हम्म, ठीक है, ठीक है, ये ऐसे कई विषय हैं।
देगी सर। और वो अच्छा जी जी।
बिल्कुल बिल्कुल राजेश, ये कई विषय हैं जिनको लेकर के बात होनी चाहिए और हो भी रही है, लेकिन सवाल कई हैं। बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े। अगले कॉलर कृष्ण हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं फरीदाबाद से। बहुत स्वागत है कृष्ण चहल आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं ये कह रहा हूँ जनाब, सबसे पहले तो मैं Haryana news का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ जो हमारी बात को आप ऊपर तक पहुंचाते हो।
जी। हम्म।
और मैं ये कह रहा हूँ, जो सब्जी है जितनी भी है, ये प्याज के या आलू के जो एकदम दुगने रेट हो गए हैं, सरकार इस पर ध्यान क्यों नहीं दे रही है?
हम्म।
एक तो सभी लोगों का एक उम्मीद भी हो रही है, जब भी बीजेपी सरकार आई है प्याज ने ही बीजेपी का खात्मा किया है।
हम्म। हम्म।
पहली बार भी प्याज महंगी हुई तो बीजेपी खत्म हुई, अब की बार अब की बार फिर प्याज आसमान छू रही है, तो मुझे तो लगता है बीजेपी का अब की बार सफाया होना है।
हम्म। ठीक है, बहुत शुक्रिया कृष्ण चहल, आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े।
धन्यवाद।
तो ये कई बातें हैं, ये कहा जा रहा है कि ऐसा समय भी रहा है जब महंगाई को लेकर ही सरकार परिवर्तित हो गई, सत्ता परिवर्तन हो गया, लेकिन क्या इस महंगाई को रोका जाना सरकार की प्राथमिकता में शुमार है? क्या सरकार महंगाई को कम करने के लिए कोई कोशिश कर रही है? ऐसे कई सवाल हैं जो कि जनता जानना चाहती है, जनता समझना भी चाहती है और ये देखना भी चाहती है कि इन सवालों के सामने आने के बाद क्या सरकार की तरफ से कोई जवाब दिया जा रहा है। ऐसे कई चीजें हैं। यहां रुक रहे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है Halla Bol कार्यक्रम में और Halla Bol कार्यक्रम के जरिए आज प्रदेश में बढ़ती महंगाई को लेकर के हम इस मंच के जरिए आवाज उठा रहे हैं। देश भर के अंदर जो सब्जियों के दाम बढ़ते चले जा रहे हैं, बात आज इसको लेकर के है। और यदि आपने अभी तक कॉल नहीं किया है कार्यक्रम में तो बहुत कम समय रह गया, जल्दी से जल्दी कार्यक्रम में जुड़ करके आप बताइए कि आखिर महंगाई को लेकर के जो आज मंडियों के भीतर हालात बने हुए हैं, Sabjiyaan लोग नाममात्र के लिए खरीदने के लिए जा रहे हैं, तो क्यों ऐसा हो रहा है? और यदि ऐसा है तो क्यों नहीं सरकार की तरफ से इस पर कोई कदम उठाए जा रहे हैं? आखिर महंगाई से निजात कब मिलेगी? ये ऐसे कई सवाल हैं जो कि लगातार सरकार से पूछे जा रहे हैं। और सवाल ये भी है कि आम आदमी को इस महंगाई से निजात कब मिलेगी, अच्छे दिन कब आएंगे आम आदमी के? और इसीलिए सत्ता परिवर्तन हुआ था, देश में एक नई सरकार और स्थिर सरकार देश के लोगों ने हमारे देश को दी, एक पार्टी को बहुमत दिया, लेकिन उसके बाद अच्छे दिन क्या आए हैं? ये ऐसे कई सवाल हैं जो कि इस वक्त लगातार आम जनता की तरफ से पूछे जा रहे हैं। लेकिन आपको बता दें कि प्याज के बाद आलू ने पूरी तरीके से लोगों को रुला दिया है, क्योंकि 2018 के मुकाबले 50% सब्जियों के दाम महंगे हुए हैं और दिसंबर तक फिलहाल राहत मिलने के कोई आसार नजर नहीं आ रहे हैं। वहीं मौसम के बिगड़ते हुए मिजाज ने सब्जियों के दामों को महंगा कर दिया है और दो दिन के भीतर भीतर आलू के दाम दोगुने हो चुके हैं। और लगातार इन बढ़ते दामों को लेकर ही हम सवाल पूछ रहे हैं। आपसे भी आप ये ये आग्रह करते हैं कि आप इस मंच के जरिए जरा महंगाई को लेकर बताइए कि क्या इसका असर पड़ रहा है। हमारे साथ कार्यक्रम में कुश कार्यक्रम में जुड़ चुके हैं फरीदाबाद से। बहुत स्वागत है कुश आपका कार्यक्रम में, बताइए क्या कहना चाहेंगे आप?
सब्जियों के दाम बहुत ज़्यादा महंगे हो गए, बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। पहले प्याज जो 120, 150 के आसपास पहुँच चुके हैं, उसके बाद ये क्या नाम है आलू है, उसके बाद दूसरी Sabjiyaan, हरी Sabjiyaan भी काफ़ी महंगी हो चुकी है। तो ऐसे में सरकार को ऐसे में सरकार को काफ़ी सख्ती करनी चाहिए, एक्शन में आना चाहिए, देखना चाहिए कहीं कोई जमाखोरी तो नहीं हो रही है। अगर इस तरह का कुछ काला काला धंधा मतलब जमाखोरी को चल रही है तो उनके जमाखोरों के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए और जो भी प्रशासन है प्रशासन है उनको तुरंत इसका कार्रवाई करनी चाहिए।
बहुत शुक्रिया कुश, इस पर जानकारी आप हमारे साथ जुड़े और आपने अपनी बातों को रखा है। और जिस जानकारी के लिए बार बार जनता ये जानना चाहती है कि सरकार कम से कम सामने आए, सरकार जानकारी दे लोगों को कि आखिर कितना ऐसा जमाखोरी के करने वाले लोग जो हैं सामने हैं और कितने लोगों के खिलाफ एक्शन लिया गया है, क्योंकि ये भी एक बड़ी परेशानी है कि जमाखोरी होती रहती है और उसी की वजह से जो दाम हैं वो तेजी से बढ़ते चले जाते हैं। और ऐसे में अलग-अलग समय पर, क्योंकि ये कहा जाता है कि प्रशासन की तरफ से एक्शन लिया जा रहा है, और लेकिन सवाल ये है कि कितने ऐसे जमाखोरों के खिलाफ कदम उठाए गए हैं, कितने जमाखोरों के खिलाफ एक्शन लिया गया है, ये ऐसे कई सवाल हैं। लेकिन आपको बता दें कि लगातार जिस विषय को लेकर के हम बात कर रहे हैं वो बढ़ती महंगाई है और महंगाई को लेकर के आज क्या तस्वीर है मंडियों के भीतर ये किसी से छुपी नहीं है और आम लोगों की तरफ से ही लगातार इस पर अपनी बातों को रखा जा रहा है। लेकिन क्या वाकई में आम लोगों को इस बढ़ती महंगाई से राहत मिलने की कोई उम्मीद है? क्या आसार ऐसे नजर आ रहे हैं? क्या आने वाले समय के अंदर इन चीजों के अंदर बदलाव लाने की जरूरत नहीं है क्या? और क्या जब हम दूसरे विषयों को लेकर के हम चर्चा कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं और देश के और दूसरे जो विषय हैं उन पर हम ज्यादा ध्यान फोकस कर रहे हैं, तो क्यों नहीं ऐसा होना चाहिए कि देश के जो असली मुद्दे हैं, जो गंभीर विषय हैं, उनको लेकर के हम चर्चा करें, उनको लेकर के हम बात करें और समझें कि आखिर आज बढ़ती महंगाई का असर हम लोगों पर, आप लोगों पर, प्रदेश की जनता पर, देश के लोगों पर कितना पड़ रहा है। फिलहाल के लिए बस उतना ही। नमस्कार।